नमस्कार दोस्तों, स्वागत है BHAUKALI ONLINE CLASSES में बच्चों। ये हमारा चैनल जो है BHAUKALI ONLINE CLASSES है बच्चों। हम लोग बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं इस चैनल में, बहुत अच्छे से हम लोग जीएस पढ़ रहे हैं, REASONING पढ़ रहे हैं और काफ़ी लोग इससे जो है पढ़ रहे हैं और जिससे उनको फ़ायदा हो रहा है। अब बच्चों बहुत खुशी की बात है कि इस समय बड़ी भर्तियाँ आने वाली हैं, एसआई आने वाली, यूपीएसआई और जो है तुम्हारा जो है यूपी लेखपाल और SSC और जो SSC की सारी वैकेंसीज की डेट आ गई बच्चों। तो ये हमारा जीएस का पोर्शन हर एक छोटे से बड़े एग्ज़ाम में आएगा और इसको आप ज़रूर देखें। आप थोड़ा सा टाइम निकाल के इसको एक से दो बार देखेंगे तो चीज़ें याद हो जाएंगी और पेपर में अच्छा कर सकते हैं। तो ठीक है, हम आज स्टार्ट करने जा रहे हैं बच्चों। हम लोग जो है मुगल वंश में औरंगजेब के बारे में सब कुछ पढ़ चुके हैं। ये थोड़ा सा बीच में जो है सिखों के प्रमुख गुरु जो हुए हैं उनके बारे में बताते हैं, पूरा इनके बारे में एक वीडियो में सारा कुछ बता देंगे। उसके बाद जो हम मुगल कालीन व्यवस्थाएं जो हुई हैं उनके बारे में दो से चार वीडियो बनेंगे, तो उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन आज हमारा वीडियो है सिखों के बारे में, सिखों के प्रमुख गुरु। मतलब जो सिख थे एक प्रकार से ये पहले से हिंदू थे और जो हिंदू क्या थे एक प्रकार से एक संस्था बनी थी, उस संस्था को जो बनाया किसने था, तो एक धर्म बना था, किसने स्थापना की थी इसके बारे में बात की जाएगी। गुरु नानक साहब थे जो इन्होंने जो है सिख धर्म के बारे में बताया, इसके प्रचार किया। उसके बाद अनेक गुरु आए, वो धीरे धीरे अपने बारे में बताते गए और अच्छे से मंत्र देते गए और कुछ गुरु आकर उन मंत्रों का संकलन किया। मंत्रों का संकलन करने के बाद बच्चों है जो संकलन था सिखों के ग्रंथ का, उसे आदि ग्रंथ बोला गया। और जो आपको जहाँ आप अमृतसर में मंदिर देखते हैं गोल्डन टेम्पल, तो उसका नाम अंग्रेज़ों ने पहले बोला था, ठीक है, क्योंकि इसमें जो रा-, राजा रणजीत सिंह हुए हैं जो, तो उन्होंने क्या किया था, इस एक मंदिर था पहले, तो उस मंदिर के ऊपर जो है चारों तरफ से सोने से मढ़वा दिया था। इस वजह से गोल्डन का पूरा मंदिर है। इस वजह से जो है जब अंग्रेज आए थे अपने देश में शासन करने, तो उन्होंने देखा था तो तुरंत बोल देखते हुए बोला था कि ये इसको गोल्डन टेम्पल, गोल्डन टेम्पल बोला गया था, ठीक है। तो आज हम बच्चों स्टार्ट करने जा रहे हैं, यही हमारा टॉपिक है सिखों के प्रमुख गुरु। तो बच्चों पहले जो गुरु थे गुरु नानक साहब थे। कौन थे बच्चों? गुरु नानक थे। इन्होंने बच्चों सिख धर्म की स्थापना की थी। किस, किसकी की थी? सिख धर्म की स्थापना की थी हिंदू, और इन्होंने बल, बल दिया था कि हिंदू मुस्लिम एक हैं, दोनों को मिलकर साथ में रहना चाहिए। तो इन्होंने बच्चों हिंदू और मुस्लिम एकता पर बल दिया था, हिंदू और मुस्लिम एकता पर बल दिया था, ठीक है बच्चों।
उसके बाद अगले जो आते हैं दूसरे नंबर पे आते हैं गुरु नानक अंगद देव। बच्चों आप देख रहे हैं गुरु नानक अंगद देव, ये जो बच्चों होते हैं, जो देखा होगा पंजाबी भाषा में यह लिखा होगा, सिंधी भाषा में एक लैंग्वेज होती है जिसको बोलते हैं गुरु रुखी बोलते हैं, कुछ जो लोग गुरुमुखी बोलते हैं। लिप का विकास किया था किसने? गुरुमुखी जो लिप थी उसका विकास गुरु नानक अंगद देव ने किया था, विकास किया था। उदारी नामक एक संस्था की स्थापना भी की थी, उदारी नामक एक संस्था, संस्था की स्थापना भी की थी। और इनको जो बच्चों बालाभिचंद्र, बालाभिचंद्र कहा जाता था। क्या कहा जाता? दूसरा नाम था इनका बालाभिचंद्र भी कहा जाता था। ये बच्चों पंजाब था, यहाँ पर ये जो है पंजाब हरियाणा में भी, पंजाब में ये सब सिंधी, ये जो पंजाबी आता था पाकिस्तान वो क्षेत्र भी था, ये सारा जो है सिंधी लोग रहते थे, इधर सिंधी पंजाबी सब रहते थे, वही क्षेत्र पंजाब के क्षेत्र, ठीक है। और औरंगजेब यहाँ रहता था। इनमें से जो बच्चों क्या था कि मुग़लों की जो राजनीति थी, वो चाहते थे कि जो ये सिख हैं ये जो है इस्लाम स्वीकार कर लें हिंदू को छोड़ के। तो इस वजह से जो सिख थे उन्होंने हिंदू को नहीं छोड़ा और उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया। तो बहुत से दो चार लोगों को इसमें फांसी भी दी गई, तो जो हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो गुरु नानक अंगद देव के बारे में बता दीजिए कि अमरदास जो थे तीसरे नंबर, ये पहले नंबर हो गए, दूसरे नंबर हो गए, तीसरे हो गए गुरु ना अमरदास। कौन हो गए? अमरदास। ये सिख धर्म में बाईस गद्दियों की स्थापना की थी। सिख धर्म में बाईस गद्दियों की स्थापना, पहले तो क्वेश्चन आ जाता सिख धर्म में गद्दियाँ कितनी, तो बाईस, तो बाईस गद्दियों की स्थापना किसने की थी? अमरदास ने की थी। और अपने शिष्यों से बोला था कि पारिवारिक संत बने। पारिवारिक मतलब जो संत थे तो वो ऐसा नहीं कि बिल्कुल वैराग धारण कर लें, आप बाकायदे संत की जो क्रियाकलाप हैं, जो सिस्टम, उसको फॉलो करें, लेकिन आप पारिवारिक जीवन निर्वाह कर सकते हैं, आप फैमिली भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है अपने शिष्यों को पारिवारिक संत होने का उपदेश भी दिया था। किसने दिया था? अमरदास ने। अकबर ने इनसे पंजाब में मुलाकात की थी। जो बच्चों क्या थे, अमरदास थे, अकबर ने इनसे पंजाब में मुलाकात की थी। उन्होंने लव पद्धति, लवन पद्धति होती है एक, जो सिंधी भाषा में होती है, एक लवन पद्धति का विकास किया था। इसके अनुसार सिख और हिंदुओं के विवादों को पृथक किया जाता था। क्या था बच्चों, हिंदू तो हिंदू थे और जो हिंदू से सिख बन गए थे तो उनके बीच में दिक्कतें जो प्रॉब्लम्स जो क्रिएट हो रही थी धर्म के प्रति और जो विवाद होते थे उनको सुलझाने के लिए एक पद्धति बनाई थी इन्होंने, जिसको बोलते हैं लवन पद्धति। ठीक, किसने बनाई थी लवन पद्धति? तो अमरदास ने बचाई बनाई थी। बहुत याद रखने वाली चीज़ है बच्चों, ठीक है। उसके बाद गुरु रामदास, गुरु रामदास के बारे में अकबर जो था इनसे बहुत प्रभावित थे। गुरु रामदास जो थे इनसे अकबर बच्चों बहुत प्रभावित था।
अकबर इनसे बहुत प्रभावित था, उसने इन्हें 500 बीघा ज़मीन, कितनी दी थी बच्चों? 500 बीघा ज़मीन। कितनी दी थी? 500 बीघा ज़मीन दी थी। यहीं पर अमृतसर नगर बसाया गया था। अमृतसर आप जानते हैं यहाँ पर पड़ता है, ये अमृतसर जगह पड़ती है, अमृतसर शहर भी है, तो अमृतसर शहर बसाया था। किसने बसाया था ये तुमको याद रखो, गुरु रामदास में बहुत पेपरों में आता है बच्चों कि अमृतसर नगर किसने बताया बसाया था, तो गुरु रामदास जी ने बसाया था। अब बच्चों इनके समय में गुरुपद पैतृक हो गया। पैतृक का मतलब होता है, गुरुपद का मतलब पैतृक क्या होता है, जैसे ये था गुरु रामदास के समय इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये बता दिया कि हम, हमारा लड़का ही गुरु बनेगा, फिर उसका लड़का गुरु बनेगा, यानी कि वो प्रॉपर्टी जो टैलेंट के हिसाब से, विद्वत्ता के हिसाब से जो निश्चित की, की जाती थी, अब उसको वंशगत कर दिया गया, मतलब पैतृक कर दिया गया। तो ये किसने किया था? गुरु रामदास ने किया था। तो इन्होंने गुरुपद पैतृक हो गया, अमृतसर नगर बसाया था, पता ही है। इसके बाद जो अर्जुन देव आते हैं बच्चों, इन्होंने सिख साम्राज्य को बहुत शक्तिशाली बनाया था। जो अर्जुन देव का खूब नाम सुने होंगे आप लोग, इन्होंने सिख धर्म को बहुत ही शक्तिशाली बनाया था। इन्होंने गुरुओं के मंत्रों को, इन्होंने क्या किया था, गुरुओं के सारे मंत्र थे उनको एक साथ कलेक्ट करके उसको एक ग्रंथ में कन्वर्ट किया था, जिसको बोलते थे आदि ग्रंथ। ठीक है बच्चों, तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने बहुत सारे जो गुरुओं के मंत्रों को संकलित कर लिया और उसके बाद आदि ग्रंथ के नाम से एक ग्रंथ बनाया जिसको जो प्रसिद्ध हुआ था। गुरु अर्जुन देव, सूफी संत मियाँ मीर, एक सूफी संत थे मियाँ मीर के द्वारा हरमिंदर साहब की नींव डाली थी। किसकी डाली थी? हरमिंदर साहब की नींव डाली, जो आगे चलकर महाराजा रणजीत सिंह ने, ने हरमिंदर साहब जो जगह पड़ता है हरमिंदर साहब को सोने से, हरमिंदर साहब वही मंदिर है गोल्डन टेम्पल, जो पहले उसका नाम था हरमिंदर साहब। हरमिंदर साहब की नींव किसने डाली थी? मियाँ मीर ने डाली थी, ये याद रखना। और उसके बाद जो है राजा रणजीत सिंह ने जो हरमिंदर साहब जो मंदिर टाइप का इमारत थी उसको जो गोल्डन से पूरा मढ़वा दिया था। ठीक है, तो साहब को नींव डाली और आगे चलकर महाराजा रणजीत सिंह ने हरमिंदर साहब को सोने से जड़ा दिया था। इस इमारत को सर्वप्रथम अंग्रेजों ने गोल्डन टेम्पल कहा था। क्या कहा था? गोल्डन टेम्पल कहा था, जो आज भी प्रसिद्ध है, विश्व प्रसिद्ध है। ठीक है, उसके बाद जो तरंग तारन नगर की स्थापना भी अर्जुन देव ने की थी। तो ये हमारी बातें आपको याद होंगी। ठीक है, और उसके बाद बच्चों जो हुए थे वो हर गोविंद सिंह हुए। अर्जुन देव के बाद अर्जुन देव पांचवें थे और उसके बाद जो छठे जो हुए थे गुरु गोविंद सिंह हुए। सिखों को एक सैनिक संप्रदाय बना दिया था। गुरु गो जो हरि गोविंद सिंह थे, सिखों को एक सैनिक संप्रदाय बना दिया था। अकाल तख्त की स्थापना की थी और शाहजहां के साथ बाज का प्रकरण हुआ था। एक्चुअली में क्या था, इनके जो है सैनिक, क्योंकि उस समय जो था मुगल बहुत प्रताड़ना करते थे, हर समय इनको दबाते रहते, तो इन्होंने जो एक सैनिक तैयार कर लिया था कि अपने अपने रक्षा के लिए एक सैनिक की तरह काम करें। इनके जो सिख होते हैं तलवार लेकर अपना बाकायदे युद्ध करने के लिए पूरा प्रैक्टिस करवाए थे, उनको एक सैनिक का संप्रदाय बना दिया था। क्या बना दिया? सैनिक संप्रदाय किसने बनाया था? हरिगोविंद सिंह ने बनाया था। अकाल तख्त की स्थापना किसने की थी? हरिगोविंद सिंह ने की थी। शाहजहां के साथ बाज का प्रकरण भी यही यहीं के साथ हुआ था, हरिगोविंद सिंह के साथ। गुरु हरि राय, जो गुरु हरि राय थे ये दारा शिकोह के, अब जैसे क्या गुरु हरि राय थे जो दारा शिकोह था उसको जो है जब वो हार रहा था दारा उससे औरंगजेब से समूहगढ़ में, तो उसको भगाने किसने प्रयास किया, मतलब किसने सहायता की थी दारा शिकोह की, तो इन्होंने की थी गुरु हरि राय ने। गुरु हरि राय ने दारा शिकोह के समूहगढ़ के पराजित होने पर पंजाब भगाने में मदद की थी, क्योंकि जो दारा शिकोह तो बहुत उदारवादी व्यक्ति था, वो अच्छे संबंध थे इनके, तो दोस्त समझता था, इसलिए उसकी सहायता की थी। और औरंगजेब बहुत ही कट्टर था, ये ये बाद में इस्लामिक भी हो गया था और इसने बहुत से हिंदुओं को मरवा दिया था या सीधे चुनवा दिया था या फांसी दे दी थी, इस सिर्फ इस बात के लिए कि वो जो है मुस्लिम इस्लाम धर्म स्वीकार नहीं कर रहे थे। ठीक है, अब उसके बाद गुरु हरिकिशन, इनकी गद्दी को लेकर अपने बड़े भाई रामदास के साथ विवाद हुआ गया था। गुरु हरिकिशन जो थे इनका जो है विवाद हो गया था, रामदास के इनके बड़े भाई थे उनसे विवाद हो गया था, लेकिन बाद में यही बन गए थे। <coughs> गुरु हरिकिशन। तेग बहादुर तेग बहादुर ये इस्लाम ना तेग बहादुर ने जो है बच्चों, तेग बहादुर जो थे इनको जो है इन्होंने इस्लाम ने स्वीकार किया था, इस वजह से औरंगजेब ने इनको फांसी दे दी थी। ठीक है बच्चों। गुरु गोविंद सिंह ये बच्चों अंतिम गुरु थे, सिख गुरुओं में अंतिम गुरु थे। और फिर उसके बाद आनंदपुर साहिब को अपना मुख्यालय बनाया था इन्होंने, जो गुरु गोविंद सिंह थे। और उनकी कार्यस्थली पावोता थी, पावोता थी, ये पॉइंट याद रखना। इनका जो इनका जो मुख्यालय था जो था आनंदपुर साहिब, गुरु गोविंद सिंह का कार्यस्थली पावोता थी। ठीक है, इन्हें पंच का पंच पंचमकार प्रस्तुत किए थे, पांच चीज़ें बताई थी जो सिखों को रखना अनिवार्य है। पहला केस, दूसरा कंघा, तीसरा कच्छा, चौथा कड़ा, पांचवा कपाड़। तो आज भी रखते हैं, धार्मिक में है तो इसलिए कोई इनसे हमेशा चाकू यहाँ पीछे रख के रहते हैं, कंघा रख के रहते हैं, पांचों चीज़ें रखते हैं। तो ये गुरु गोविंद साहब ने निश्चित की थी। और उसके बाद ये गुरुओं का पद समाप्त कर देते हैं गुरु गोविंद सिंह। और जो एक ग्रंथ बना था आदि ग्रंथ, उसी को ही इसका ग्रंथ गुरु बना देते हैं एक किताब को जिसको बोलते हैं आदि ग्रंथ, जो आज भी आप अगर जाते हैं सिख धर्म में और उनके उसमें तो आप देखेंगे कि एक बुक रखी होगी, उसी की पूजा होती है, वो आदि ग्रंथ है। तो ठीक है बच्चों, अगर अगर आप लोगों को ये एक शॉर्ट नॉलेज हमने दे दिया जो पेपर के हिसाब से बहुत पर्याप्त है, और ये सारा खेल जो है इस क्षेत्र में हुआ था, ठीक है, ये पाकिस्तान क्षेत्र भी अपने क्षेत्र में देश से जुड़ा हुआ था। तो ये जम्मू कश्मीर है, पंजाब है, दिल्ली है, ठीक है, ये मध्य प्रदेश, इधर बिहार पड़ता है, ये दक्षिण भारत, ये गुजरात है, ये तो मैं मैं बता दिया। इस तरह से जो है सिक्कों के विकास हुआ और इस तरह से सिक्कों के बारे में हमने एक शॉर्ट नॉलेज दे दिया। अगर बच्चों हमारा चैनल आपको पसंद आ रहा हो, स्टेप बाय स्टेप बता रहे हैं, इसको दो से तीन बार देखिए, आपको लर्न ना हो जाए तो नाम बदल देना। और ये मेरा चैनल BHAUKALI ONLINE CLASSES बच्चों, इसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर जरूर करो, जिससे कि आपको अच्छे से अच्छी जानकारी मिल सके। इस ये जो लेवल है बच्चों, ये पीसेस का लेवल है, इससे अगर आप बुकों को भी देखेंगे तो इससे टक्कर का कोई मिलेगा नहीं। ये पीसेस लेवल का है, कोई छोटी मोटी लेवल का नहीं। और पीसेस लेवल पढ़ने से ही छोटे एग्ज़ाम आसानी से निकलते हैं। लेखपाल, जूनियर असिस्टेंट, UPSI जितने भी हैं, SSC, सारे एग्ज़ाम निकल जाएंगे। तो आप इसको पढ़िए। Thank you, धन्यवाद।